Hello friends, examniti के यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में बात करेंगे दिन भर के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के बारे में। तो ध्यान से देखिएगा इस पूरे वीडियो को। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, उस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करके बताना होगा और कल की वीडियो में मैं आपको उस क्वेश्चन का सही आंसर दूंगा। अगर आप इस वीडियो का PDF download करना चाहते हैं तो PDF का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आज का PDF भी डाउनलोड कर पाएंगे। तो शुरुआत करते हैं आज के करंट अफेयर अपने पहले क्वेश्चन के साथ। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है कि अगस्त 2020 में निम्नलिखित में से किसको इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस का गैर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अभी recently India Bulls Housing Finance के गैर कार्यकारी अध्यक्ष बनाए गए हैं सुभाष श्योराण मुंद्रा। तो ऑप्शन ए वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। ध्यान रखिएगा, जब आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा तो आपसे डायरेक्टली ये क्वेश्चन बन के ऐसे ही आएगा। इनका शॉर्ट में नेम हो जाएगा SS Mundra. यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये RBI के पूर्व डिप्टी गवर्नर हैं और अब ये इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस के गैर कार्यकारी अध्यक्ष बनाए गए हैं। 2018 से ये इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस में स्वतंत्र निदेशक के तौर पे शामिल हुए थे। इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस की अगर हम बात करते हैं तो इसकी स्थापना 2005 में हुई थी और इसका मुख्यालय गुरुग्राम में है। जो होम लोन वगैरह की जो सुविधा है वो आपको ये जो India Bulls Housing Finance Limited है ये प्रोवाइड करता है। ठीक है, होम लोन या फिर जो बड़े बड़े जो हाउसिंग प्रोजेक्ट होते हैं उनके लिए जो है ये पैसा देता है। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि अगस्त 2020 में किस देश ने एरो 2 बैलिस्टिक मिसाइल इंटरसेप्टर का सफल परीक्षण किया है। अभी रिसेंटली एरो 2 नाम के बैलिस्टिक मिसाइल इंटरसेप्टर का सफल परीक्षण किया है और ये जो मिसाइल है ये इसराइल की मिसाइल है। तो ऑप्शन डी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। तो इसे आप यहाँ से ध्यान रख सकते हैं। ये कुछ इसके पिक्चर हैं इस मिसाइल के जो कि परीक्षण किया गया है। एरो 2 जो है इस मिसाइल का नाम है। ये एक बहुस्तरीय प्रणाली का हिस्सा है जिसे इजराइल ने गाजा और लेबनान से दागी जाने वाली छोटी और मध्यम दूरी के रॉकेट से रक्षा के लिए विकसित किया है। आप सभी को पता होगा कि जो इजराइल है वो अपने जो चारों तरफ जो है शत्रु देशों से घिरा हुआ है। लेबनान के साथ इसकी नहीं बनती है, गाजा की तरफ से इस पर हमले होते हैं। तो जो हमले इस पे होते हैं, इजराइल के जो इंटेलिजेंस ब्यूरो है उसको हमेशा यही चीज़ लगता है कि उसके ऊपर जब भी हमला किया जाएगा तो वो रॉकेट के ज़रिए होगा और रॉकेट के ज़रिए एक साथ उसके कई शहरों पर हमला किया जाएगा। ठीक है, तो इसी वजह से ये अपने जो रॉकेट प्रणाली है, जो मिसाइल प्रणाली है, उसको लगातार ये विकसित करने की कोशिश कर रहा है। और अभी जो है इसने जो एरो 2 नाम का जो मिसाइल है वो उसका सफल परीक्षण किया है। तो ये जो मिसाइल है ये लंबी दूरी की मिसाइलों को नष्ट करने के लिए विकसित की गई है और इनमें वायुमंडल के बाहर से आने वाली मिसाइलों को भी मार गिराने की क्षमता है। ठीक है, यानी कि अगर कोई बाहर से किसी अन्य देश से जो है मिसाइल इसके ऊपर दाग रहा है तो भी जो है ये इन मिसाइलों को जो इसके ऊपर दागे जाएंगे उनको नष्ट कर सकता है। यहाँ पर इज़राइल के बारे में मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में बताऊंगा, क्योंकि इज़राइल से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है हमारा। क्वेश्चन ये है कि अगस्त 2020 में इज़राइल और किस अरब देश के मध्य एक ऐतिहासिक शांति समझौता हुआ है। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए वाला, यानी कि संयुक्त अरब अमीरात। अभी रिसेंटली इज़राइल और संयुक्त अरब अमीरात के बीच में एक ऐतिहासिक शांति समझौता हुआ है। ये जो समझौता है इसके बाद इज़राइल अपनी तरफ वेस्ट बैंक के इलाके पर कब्जा करने की जो इसकी लगातार इसकी जो मतलब कब्जा करने की इज़राइल की एक नियति रही है उसको जो है ये बंद कर सकता है। ठीक है, ये जो इसका जो इज़राइल है वो वेस्ट बैंक पे जो है लगातार कब्जा करने की कोशिश करता है और पूरी दुनिया में इस चीज़ को लेकर विवाद होता है। वेस्ट बैंक के बारे में मैं आपको अभी थोड़ा सा आगे चल के बताऊंगा, फिलहाल मैं इसके आगे मैं पढ़ लेता हूँ। इस ऐतिहासिक शांति समझौते के बाद फिलीपींस जो है उसने कड़ा विरोध किया है यूएई का, क्योंकि वो नहीं चाहता कि इज़राइल जो है वो अरब देशों के साथ अपने जो संबंध है वो सही करे। ठीक है, इज़राइल चारों तरफ से जो मतलब आप सभी को पता होगा कि यहूदी देश है इजराइल, तो उसके ऊपर लगातार हमले होते रहते हैं अरब कंट्रीज़ के द्वारा। तो अगर वो उसने अन्य देशों के साथ अपने समझौते के द्वारा अपने संबंध अगर अच्छे कर लिए तो इससे जो अन्य अरब देश हैं उनको नुकसान हो सकता है। इस समझौते के बाद यूएई पहला ऐसा खाड़ी देश और अरब का तीसरा देश बन गया है जो मतलब इस तरीके के शांति समझौता कर चुका है। इससे पहले इजराइल ने अपने राजनयिक के साथ जो इसने राजनयिक संबंध जो बनाए थे वो यूएई ने मिस्र और जॉर्डन के साथ बनाए थे। ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। ठीक है, इससे पहले यूएई जो है वो मिस्र और जॉर्डन के साथ राजनयिक संबंध स्थापित कर चुका है, यानी कि मिस्र और जॉर्डन के साथ शांति समझौता कर चुका है। तो यहाँ पर यूएई जो है वो तीसरा जो है अरब देश है जिसके साथ इजराइल ने शांति समझौता किया है। तो ये चीज़ आपको यहाँ से ध्यान होनी चाहिए। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये वेस्ट बैंक वाली जो मैंने बात यहाँ पर की है, वेस्ट बैंक को लेकर खासी चर्चा यहाँ पर हो रही है, न्यूज़ वगैरह में भी आपने सुना होगा और एग्जाम के लिहाज से भी अच्छा है। क्वेश्चन बनेगा हमारा यहाँ से कि वेस्ट बैंक में करीब 4 लाख इजरायली यहूदी रहते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर रहने वाले यहूदियों का जो मानना है वो ये है कि धार्मिक आधार पर ये जो क्षेत्र है, जो मतलब वेस्ट बैंक वाला जो इलाका है, वो इनका है, इनके पूर्वजों का है।
वहीं इस क्षेत्र में 24 लाख से अधिक फ़िलिस्तीनी भी रहते हैं, जिसकी वजह से इजराइल और फ़िलिस्तीन में कई बार जो है इस क्षेत्र के अधिकार को लेके तीखी झड़प होती है। एक तरफ इजराइल इसको अपना कहता है और दूसरा तरफ जो है फ़िलिस्तीन इसको अपना मानता है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर एक चीज़ मैंने और लिखी है कि वेस्ट बैंक जो है वो दरअसल इजराइल के पूर्व में जॉर्डन सीमा पर स्थित करीब 6555 वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र है, जो कि मैं आपको यहाँ पर दिखा दूंगा, ठीक है। ये वेस्ट बैंक एक साइड से ये इजराइल की जो है सीमा रेखा है और दूसरी तरफ से ये जॉर्डन की सीमा रेखा है। इधर से ये जॉर्डन हो गया इस तरफ वाला, ठीक है, और इस तरफ वाला जो है ये इजराइल हो गया। तो ये बीचों बीच में स्थित है। तो एक तरफ इसको जॉर्डन अपना मानता है और दूसरी तरफ से इजराइल इसको अपना मानता है, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर लिखी गई है। और इसके जॉर्डन नदी के पश्चिम तट पर होने की वजह से इसे वेस्ट बैंक कहा जाता है, ठीक है। पश्चिम तट पर जो जॉर्डन नदी है, जॉर्डन नदी जो है उसके पश्चिम पे ये स्थित है, इसलिए जो है इसको वेस्ट बैंक के नाम से जानते हैं इस इलाके को। वर्ष 1948 में जब इजराइल और अरब के बीच पहली बार लड़ाई हुई थी, उस वक्त जॉर्डन ने इस क्षेत्र पर अधिकार कर लिया था। लेकिन उसके बाद 1967 में इजराइल ने इसको 6 दिन तक चली लड़ाई के बाद वापस ले लिया था। तब से इस क्षेत्र पर इजराइल का अधिकार है। यहाँ पर इसकी 130 से अधिक स्थायी बस्तियाँ भी हैं और इसके अलावा भी कई वर्षों से यहाँ पर दूसरी कई बस्तियाँ बस चुकी हैं। हालांकि इजराइल की इस हरकत का पूरी दुनिया विरोध करती है कि वो अनावश्यक तौर पे एक ऐसे क्षेत्र पे कब्जा करने की कोशिश कर रहा है जो लगातार विवादों में घिरा हुआ है, क्योंकि इजराइल जो है, जो वेस्ट बैंक वाला जो इलाका है, वहाँ पर लगातार अपनी जो भूमिका है उसको लेकर थोड़ा संदिग्ध भूमिका में मतलब रहता है, वो वहाँ पर कब्जा करने की कोशिश करता है। तो इसी को लेकर अब शांति समझौता हुआ है और कहा जा रहा है कि इजराइल इसके बाद जो वेस्ट बैंक पे कब्जा करने की जो कोशिश कर रहा है वो शायद ना करे, लेकिन ये सिर्फ अनुमान लगाया जा रहा है, ठीक है। अभी इजराइल ने कोई आधिकारिक बयान नहीं दिया है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर समझ में ना आ गया होगा, नहीं आया तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपके एग्जाम के लिए अगर upsc या फिर पीसीएस का एग्जाम आप दे रहे हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट ही हो जाएगा। ये अपना इंडिया है, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये बॉर्डर है, ये पाकिस्तान लगा हुआ है, तो ये इंडिया है और इंडिया से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर पड़ता है इसराइल, ठीक है, इसराइल, और ये है जॉर्डन। तो मैंने आपको बता दिया वेस्ट बैंक कहाँ पर है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौथा है कि अगस्त 2020 में किस राज्य में औषधि मूल्य निगरानी और संसाधन इकाई का गठन किया गया है? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी वाला, यानी कि कर्नाटक में। अभी रिसेंटली कर्नाटक में राष्ट्रीय औषधि मूल्य निर्धारण प्राधिकरण ने औषधि कीमत निगरानी और संसाधन इकाई का गठन किया है, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे मैंने NPPA लिखा हुआ है, तो ये इसी का जो है मतलब आपका हिंदी में ये पूरा मतलब हुआ और इसको इंग्लिश में शॉर्ट में NPPA बोल देते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी, ठीक है। और इसी तरीके से जो औषधि कीमत निगरानी और संसाधन इकाई है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं PMRU, जिसका फुल फॉर्म है प्राइस मॉनिटरिंग एंड resource unit, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ से याद रखिएगा, ठीक है। तो ये आपको यहाँ से ध्यान होना चाहिए, यहाँ पर pricing monitoring and resource unit, ठीक है। रिसोर्स मतलब संसाधन। तो ये काम क्या करता है, तो ये जो यूनिट होगी ये दवाइयों के जो है देखरेख करती है, दवाइयों की पूर्ति के ऊपर ये नज़र रखती है, उनकी कीमतों के ऊपर ये जो है नज़र रखती है, ठीक है। और उपभोक्ताओं को जागरूक करने के लिए भी ये अलग अलग अभियान चलाती है, ठीक है। तो ये जो यूनिट है इसकी स्थापना राष्ट्रीय औषधि मूल्य प्राधिकरण के मूल्य निर्धारण प्राधिकरण के अंतर्गत की गई है, ठीक है। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। अभी रिसेंटली कर्नाटक में इसकी स्थापना की गई है, ये आपको यहाँ से ध्यान रखना होगा। भारत सरकार की योजना है कि ये जो यूनिट है इस तरीके की ये पूरे देश भर में जो है लागू हो, सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में, ठीक है। तो ये आप यहाँ से ध्यान रख सकते हैं। आपको समझ में आ गया होगा ना कि क्या ये सब नाम से ही पता चल रहा है हमको कि ये दवाइयों के ऊपर जो है उनके मूल्य निर्धारण को लेके मतलब जो है नज़र रखता है ये, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पाँचवा है कि अगस्त 2020 में सुप्रीम कोर्ट ने किस वरिष्ठ वकील को कोर्ट की अवमानना का दोषी माना है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए वाला, यानी कि प्रशांत भूषण को। अभी रिसेंटली प्रशांत भूषण जो कि सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील हैं, इनको कोर्ट की अवमानना का दोषी माना है सुप्रीम कोर्ट ने, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ से ध्यान रखिएगा, सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील हैं ये प्रशांत भूषण, और हमेशा चर्चा में रहते हैं, कभी सरकार के खिलाफ बोलते हैं, कभी कभी योजनाओं के खिलाफ, मतलब खुल के जो है किसी भी चीज़ का विरोध करना हो तो ये करते हैं। प्रशांत भूषण ने मुख्य न्यायाधीश और 4 अन्य पूर्व मुख्य न्यायाधीशों को लेकर ट्वीट किए थे, जिनको कहा जा रहा है कि वो ट्वीट नहीं करने चाहिए थे, वो मतलब समाज को एक गलत संदेश दे रहे हैं, कोर्ट का अपमान कर रहे हैं, ठीक है। और इस मामले में एक फैसला आया है, अब फैसले में 20 अगस्त को प्रशांत भूषण को सज़ा सुनाई जाएगी, ठीक है। तो अगर ये माफ़ी मांग लेते हैं तो मे भी हो सकता है इनकी सज़ा माफ़ हो जाएगी, और अगर अब माफ़ी नहीं मांगते तो इनको जेल भी जाना पड़ सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छठा है कि अगस्त 2020 में पाकिस्तान ने नेपाल में हुए साउथ एशियन गेम्स 2019 में मेडल जीतने वाले कितने एथलीटों पर 4 साल का प्रतिबंध लगा दिया है? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी वाला, यानी कि 3। अभी रिसेंटली पाकिस्तान ने नेपाल में जो साउथ एशियन गेम्स हुए थे पिछले साल, उसमें पाकिस्तान की तरफ से जो 3 एथलीट थे जिन्होंने कि मेडल जीते थे, उन पर प्रतिबंध लगा दिया है। प्रतिबंध लगाने की वजह यह है कि उन खिलाड़ियों के जो टेस्ट लिए गए थे, सैंपल लिए गए थे, वो मतलब डोपिंग टेस्ट किया गया था, उसमें वो फेल हो गए हैं, ठीक है। तो डोपिंग टेस्ट में फेल होने की वजह से उन पर 4 साल का प्रतिबंध लगा दिया गया है। इनमें से 2 एथलीट ऐसे हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता था और एक ने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। तो अब जो है यहाँ पर इनको अपने मेडल जो है वापस करने होंगे, ठीक है।
इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 7वें की कि माउंट सिनाबुंग ज्वालामुखी किस देश में स्थित है। माउंट सिनाबुंग ज्वालामुखी ये स्थित है इंडोनेशिया में, तो ऑप्शन बी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। तो इस चीज़ आपको यहाँ से ध्यान रखना होगा। हाल ही में इस ज्वालामुखी में एक हफ्ते के अंदर 8 बार विस्फोट हुआ है और चर्चा में रहा है। ये 2 किलोमीटर तक जो है राख का गुबार इससे आसमान में दिखाई दिया है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो फ्लाइट वगैरह हैं ये सभी कैंसिल कर दी गई हैं। इंडोनेशिया में 130 सक्रिय ज्वालामुखी है और इसी कारण इसको रिंग ऑफ फायर कहा जाता है। आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है रिंग ऑफ फायर किसे कहते हैं, तो आपको पता होना चाहिए इंडोनेशिया को। साथ ही साथ यहाँ पर कई बार हमसे पूछा जाता है कि जैसे कोई सक्रिय ज्वालामुखी हो उसका नाम दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा ये कौन से देश में है, इसीलिए मैंने ये क्वेश्चन ले रखा है क्योंकि ये चर्चा में भी रहा है। और आप ध्यान रखिएगा कि माउंट सिनाबुंग ज्वालामुखी जो है ये इंडोनेशिया में स्थित है। इंडोनेशिया कहाँ पर पड़ता है, तो ये अपना इंडिया है और नीचे की तरफ देखेंगे हम तो ये जो रेड कलर की बाउंड्रीज़ के अंदर आपको दिख रहे हैं ये सभी इंडोनेशिया के हिस्से हैं, छोटे छोटे हिस्सों में डिवाइड है ये। अगर मैं आपको जिस ज्वालामुखी की अगर हम बात यहाँ पर कर रहे हैं माउंट सिनाबुंग ज्वालामुखी, तो वो यहाँ पर स्थित है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 8वां है कि अगस्त 2020 में सऊदी अरब ने किस देश के लिए अपने ऋण और तेल आपूर्ति सेवा को समाप्त कर दिया है। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी वाला, यानी कि पाकिस्तान को। अभी रिसेंटली सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ अपने ऋण और तेल आपूर्ति सेवा को समाप्त कर दिया है। क्या कारण है, क्यों इसने इस तरीके का फैसला किया है? तो इसका कारण है पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी। इन्होंने एक बयान दिया था जिसमें इन्होंने कहा कि Saudi Arab Organisation of Islamic Cooperation, जो इस्लामिक देश हैं उनका एक संगठन है, इसको जम्मू कश्मीर के मुद्दे पर भारत के खिलाफ खड़ा नहीं होने दे रहा है। मतलब धारा 370 जो ख़त्म हुई जम्मू एंड कश्मीर से, उसके बाद पाकिस्तान लगातार ये चाहता है कि जितने भी इस्लामिक देश हैं वो एक साथ खड़े हो जाएं और भारत का विरोध करें, ठीक है। तो पाकिस्तान लगातार यही चाहता है। तो पाकिस्तान ने उसी को लेकर जो है सऊदी अरब के ख़िलाफ़ ये बयान दिया था और कहा था कि अगर सऊदी अरब हमारा साथ नहीं देता है तो हम अन्य अरब देशों का जो है एक अलग संगठन बनाने का मतलब जो है वो मन बना बैठे थे। तो इसी को लेकर जो है सऊदी अरब को गुस्सा आ गया और सऊदी अरब ने उनके साथ जो ऋण समझौता था और जो तेल आपूर्ति सेवा थी उसको समाप्त करने का फैसला किया है। अब इससे होगा क्या, तो इससे पाकिस्तान को सऊदी अरब से लिया गया 1 अरब डॉलर का जो लोन है वो वापस करना होगा तुरंत। ये एक समझौता हुआ था नवंबर 2018 में, ये समझौता था 6.2 बिलियन डॉलर का जो है ऋण पैकेज का। तो इसमें से 3 अरब डॉलर का जो है कर्ज दिया जा रहा था और 3.2 अरब डॉलर का जो है वो क्रेडिट फैसिलिटी थी, ऑयल क्रेडिट फैसिलिटी थी, ठीक है। तो उसमें इन मतलब जो 6.2 बिलियन डॉलर ऋण जो है सऊदी अरब पाकिस्तान को देने वाला था उसमें से 1 अरब दे चुका था, 1 अरब डॉलर। तो अब 1 अरब डॉलर भी वापस ले लेगा, तो अब पाकिस्तान को ये पैसा उसको जल्द से जल्द वापस करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको कहते हैं अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारना।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर 9 है कि अगस्त 2020 में किस देश ने कोविड-19 महामारी से मुकाबला करने हेतु एंटीगुआ और बारबुडा को 1 मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता राशि प्रदान की है? इसका सही आंसर ऑप्शन ए वाला है, यानी कि भारत। अभी रिसेंटली भारत ने एंटीगुआ और बारबुडा को 1 मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता राशि प्रदान की है। ये पैसा दिया गया है एंटीगुआ एंड बारबुडा में स्वास्थ्य सेवाओं को सुधारने में, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ से ध्यान रखिएगा। अगर हम एंटीगुआ और बारबुडा की बात करते हैं तो इसकी राजधानी सेंट जॉन्स है और यहाँ की जो मुद्रा है वो है पूर्वी कैरिबियाई डॉलर। अगर मैं आपको यहाँ पर मैप में इसको दिखाऊँ तो ये अपना इंडिया है और यहाँ पर आपको पड़ेगा ये, ठीक है, जो पिन किया हुआ जो एरिया है। अगर मैं इसको थोड़ा सा अलग तरीके से जूम करूं तो आप ध्यान से देखना, इस इलाके को ध्यान से देखना जो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, ठीक है। एंटीगुआ और बारबुडा की हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर स्थित है। अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम करूँ तो आपको कुछ इस तरीके से ये दिखाई देगा। यूनाइटेड स्टेट आपको यहाँ पर दिख रहा है और ये पड़ता है यहाँ पर। अगर मैं इस एरिया को थोड़ा सा और जूम करूँ तो ये कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, एंटीगुआ एंड बारबुडा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है भारत ने मतलब इस देश को जो कि उत्तरी अमेरिकी महाद्वीप में पड़ता है, इसको 1 मिलियन डॉलर का जो है सहायता राशि दी है यहाँ पर जो स्वास्थ्य सेवाएं हैं उनको मजबूत करने के लिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 10वां है कि अगस्त 2020 में निम्नलिखित में से किसे इंडियन अचीवर्स फोरम इंडिया द्वारा CEO of the year 2020 के रूप में नामित किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी वाला, यानी कि गगन अरोड़ा को। अभी recently Indian Achievers Forum India ने गगन अरोड़ा को, जो कि आप यहाँ पर से देख पा रहे होंगे, इनको CEO of the year 2020 के रूप में नामित किया है। कौन है गगन अरोड़ा? तो Gagan Arora Vertex Global Services के CEO और स्ट्रेटेजिक ग्रोथ लीडर हैं, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि इंडियन अचीवर्स फोरम ने किसको जो है CEO of the year चुना है, तो यहाँ पर से गगन अरोड़ा का नाम आपको ध्यान होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 11 है कि गंगाधर मेयर लिफ्ट सिंचाई परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो गंगाधर मेयर लिफ्ट सिंचाई परियोजना ये स्थित है उड़ीसा में। ऑप्शन बी वाला बिल्कुल सही है, उड़ीसा के बरगढ़ जिले में जो है ये स्थित है। तो ये चीज़ आप यहाँ से ध्यान रखिएगा। हाल ही में उड़ीसा सरकार ने इस परियोजना के लिए 1138.63 करोड़ रुपए की मंजूरी दी है, ठीक है। लगभग 3 साल पहले जो है इसकी आधारशिला रखी गई थी और अब जो है लगभग 3 साल बाद इस परियोजना के लिए ये धनराशि मंजूर की गई है। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है, मुख्यमंत्री नवीन पटनायक हैं, राज्यपाल हैं गणेशी लाल। क्वेश्चन नंबर 12वां है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा 14 अगस्त को fit India freedom run mega event की शुरुआत की गई है? 14 अगस्त को fit India freedom run mega event की जो शुरुआत है वो हमारे केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू ने किया है। तो ऑप्शन सी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। ये एक तरीके का अभियान के तौर पे है, ये फिट इंडिया Freedom run. तो इसमें 15 अगस्त से 2 अक्टूबर के बीच चलाया जाएगा। तो जो लोग भी इसमें हिस्सा लेना चाहते हैं वो जहाँ पर भी हैं वो दौड़ सकते हैं, ठीक है। तो लोगों को फिट रहने के लिए एक तरीके से यहाँ पर मोटिवेट किया जा रहा है। ये आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यही हैं खेल मंत्री किरण रिजिजू, ठीक है। तो इन्हीं के द्वारा जो है 14 अगस्त को इस अभियान की शुरुआत की गई है। 15 अगस्त से आप भी दौड़ सकते हैं 2 अक्टूबर तक, ठीक है। किसी भी टाइम, टाइम कोई फिक्स नहीं है, अपनी स्पीड से आराम से दौड़ते रहिए। चलिए इसके बाद बात करते हैं दोस्तों आपके लिए कल के प्रश्न की। इस प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट करके बताना था। आप में से मैक्सिमम लोगों ने इसका आंसर बिल्कुल सही दिया था। मैंने आपसे पूछा था कि अगस्त 2020 में पाकिस्तानी कोर्ट ने कुलभूषण जाधव मामले में कितने न्याय मित्र नियुक्त किए हैं, ये मैंने आपसे पूछा था। ये बहुत सिंपल क्वेश्चन था लेकिन हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट था। इसका जो सही आंसर था वो था ऑप्शन बी वाला, यानी कि 3, ठीक है। कुलभूषण जाधव मामले में 3 न्यायालय मित्र जो है नियुक्त किए हैं पाकिस्तान की कोर्ट ने, ठीक है। अब बात करते हैं आपके लिए आज के प्रश्न की। इस प्रश्न का उत्तर आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। आपके लिए आज का प्रश्न है कि अगस्त 2020 में किस देश के प्रमुख राजनेता और पूर्व नोबेल पुरस्कार विजेता जॉन हुमे का निधन हो गया। जॉन हुमे ये कौन से देश से थे, ये आपको कमेंट करके बताना है। Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.